भारतिये तिरंगा भारत का शान है। आपने कई बार भारत के राश्टे द्वस को जरूर देखा होगा। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर हमारे इस राश्टे द्वस को बनाया किसने। पहली बार भारत की रास्टी दोज को कहा पहराया गया था शायद नगी तो आएए जान रेते हैं कुछ ऐसी रूचक बाते हैं भारत की रास्टी दोज को ती रंगा कहा जाता है क्योंकि इस भज में तीन रंगों का सम्मिनम है खरा, सफे और केशरिया भारत की रास्टी दोज की चोड़ाई और लंबाई का अनुपाद दो अनुपाद फिरीए और बीच में एक चक्र बना हुआ है जिसे अशोक चक्र पहाँ जाता है इस चक्र में 24 घंडिया होते हैं संसद बवन एक मात्र ऐसा बवन है जहां पर एक साथ तीन रास्टे दोज पहराया लगता है रास्टे दोज हमेशा खादी, कौटन ज्या सिल्क का बना होना चाहिए प्लास्टिक का जंड़ा बनाना गयर कामनी है आज जो हमारे रास्टे दोज को आप देखते हैं इसे पहली बार पहली जवान लागते हुए 16 अगस्त प्रीश से नाल किले पर फैराया था है किया आपको पता है सं 2002 एक हाला भारत की आमदंथा लूब केवल गिने चुने रास्टे दोवहारों को छोर बैए सारगनिक रूप से रास्टे दोज को गरहा भी सकते हैं शमय के साथ साथ भारत के दौष के कई बार वद्लागे रहा। स्वामी विवेका नंद के शिश्या भगनी निवेदिता ने में 2044 वबनाया था। भगनी निवेदिता दौरा मा बनाया गया इस वज के 7 अगस्त उपनी सुच्छे गुकलकत्ता के ग्रीन पार्ट एक कॉंग्रेस के अधिवेशन के वक्त बनाया गया। भगनी निवेलिता के इस बच को लाल पीले और घरे रंग के शैथीज पट्टियों से बनाया गया। उपर की केसरिया की पट्टी में 8 ग्रमा गया और नीचे की हरी पट्टी में सूरज और चान बनाया गया। बीच में पीणी पट्टी वर बंदे माधना मिल्खा गया था। दुदिये बार भारत के भज को पेरिस में मेडम कामा और उनके साथ निर्वासित किये गए कुछ कुछ करानिकारियों बारा सं 1905 को फेराया गया था। कंफ्यूज मत कोईएगा क्योंकि भगणी विवेजिता में सं 24 में भारत के द्वज का निर्मार किया था जिसे 1906 में फेराया गया। अभी आप इस द्वज को देखते हो इससे 22 जुलाई 2047 में जंदिधान सभावी भारत के रास्ति द्वज के रूप में अपनाया था। नीचे आप उस द्वज को एकचित में देख सकते हो। उस समय इस द्वज को स्वराज द्वज कहा जाता था। जिसे आधिकारिक तोर पर 1911 में कॉंग्रेस द्वारा अपनाया गया था। भारतिय कानून के अनुसार द्वज को हमेशा गरिमा, निष्ठा और सम्मान के साथ देखना चलिए। सरकारी नियमों में कहा गया है कि जंडे को सपर्ष कभी जभी जमीन पर या पानी के साथ नहीं होना चाहिए। राची में 493 मीटर की कुचाई पर देश का सबसे कुचा जंडा फैराया जाता है। यह तिरंगा चाचट फुट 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 चोडा। कि राची का पहाडी मंदिर बारत कद एक अकेला ऐसा मंदिर है जहां पर राष्ट की इप्रफु फुट कु जराया जाता है। तो उस्तिरंगे को दुबारा में फिराया जाता है, इसके बाद उसे फून सम्थान के साथ या तो जलाया जाता है या फिर पत्तर बाग कर जल में प्रवाईर कर दिया जाता है भारत का रास्टे द्वज सबसे पहले सबसे उचाई पर 29 मई 1993 को माउंट एवरेस्ट की चूटी पर शेरपा तेनिजिंग और एडमंड माउंट इंगिलेरी द्वारा फैराया गया तो विक कमांडर राकेश रह्मा में 284 में भारत के रास्टे द्वज को पहली बार अंतरिक्ष को पहराया तुछ इसी भी दूसरे द्वज को आप रास्टे द्वज के उपर जब फिर बरावर में नहीं पहरा सकते हैं ऐसा करना गयर कामुल माना जाता है सन 2009 में पहले रास्टे द्वज को रात में पहराने की अंतरिक नहीं नहीं किया जाता है जब जंडा किसी बंद कमरे में सारजनिक बैट्वों या किसी भी प्रकार के संभेलन में परधर्शित किया जाता है तो दाई और फ्रेक्षकों के पाई और रखा जाना जड़िए यूकि ये अलिकारी फुक्ता है पर कमाल समय में पुगली में इस दिक करनाटक का आधिग्राव और जोग संभी संभोई के पादर लाइसंस ब्राफ्टर जो जंडा उत्पादम और आपुति करता है नीद है इस वीडियो से आज आप अपने राज्टे परस के बारे तेर साही जानकारियां कि अधिए अन्दिपाद कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि अधिए अधिए कि अधिए झाल झाल